नमस्कार, ज्योतिष जीवन और अध्यात्म चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज का वीडियो है मकर संक्रांति 2024 पर। इससे पहले आज आप सभी को मकर संक्रांति की बहुत बहुत हार्दिक हार्दिक बधाई, शुभकामनाएं। अब बात करते हैं कि मकर संक्रांति कब है, कौन सी तारीख को है, इसका पुण्य काल क्या रहेगा, वह स्नान व दान कैसे करें, वह कौन सा दान करें, संपूर्ण पूजा विधि और अब की बार मकर संक्रांति कैसी है, इसका वाहन क्या है, इसका वाहन कैसा है, किस दिशा में जारी है, वस्त्र कैसे हैं, वह मकर संक्रांति क्या भक्षण कर रही है, वह इसका राशियों पर क्या प्रभाव रहेगा, इस दिन क्या करना चाहिए आदि संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको मिलेगी। वीडियो पूरा देखें। अभी तक जिस किसी ने भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। अब बात करते हैं कि जब सूर्य भगवान धनु राशि को छोड़कर और मकर राशि में प्रवेश करते हैं तब उस दिन को मकर संक्रांति कहते हैं। सूर्यदेव प्रत्येक महीने एक राशि को छोड़कर और दूसरी राशि में प्रवेश करने पर उस राशि की संक्रांति लगती है। यानी कि धनु राशि में प्रवेश करेंगे तो धनु संक्रांति, वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे तो वृश्चिक की राशि, और अब की बार ये मकर राशि में प्रवेश करते हैं अतः मकर संक्रांति इसे कही जाती है। इस मकर संक्रांति को उत्तरायण, पोंगल, मकर विलक्कु, माघ और बिहू नामों से भी इसे जाना जाता है। आज से सूर्य भगवान उत्तरायण हो जाएंगे। आज ही के दिन भगीरथ ने पवित्र गंगा नदी को पृथ्वी पर लाए थे। भीष्म पितामह ने मकर संक्रांति के दिन को ही चुना था और मां यशोदा ने श्री कृष्ण को पाने के लिए इस दिन मकर संक्रांति के दिन ही पूजन और व्रत किया था। अब बात करते हैं कि मकर संक्रांति कब है। इस बार मकर संक्रांति विक्रम संवत 2080 पौष मास शुक्ल पक्ष पंचमी पांचम बार सोमवार तारीख 15 जनवरी 2024 को है। मकर संक्रांति 15 जनवरी 2024 को मनाई जाएगी। हालांकि सूर्यदेव धनु राशि को छोड़कर और मकर राशि में प्रवेश करेंगे 14 जनवरी 2024 को रात्रि में दो बजकर और चौवालीस मिनट पर, परंतु इसका पुण्यकाल रहेगा 15 जनवरी 2024 को प्रातःकाल से शुरू होगा, अतः मकर संक्रांति 15 जनवरी 2024 को ही मनाई जाएगी। अब बात करते हैं कि इस दिन क्या करना चाहिए, क्या करें। 15 जनवरी 2024 को ब्रह्म मुहूर्त में किसी भी पवित्र नदी में स्नान कर करने का इसका विशेष महत्व है। अगर बाहर आप नहीं जा सकते हो तो घर पर ही पानी की बाल्टी में गंगा जल डालकर और फिर स्नान करना चाहिए। इस दिन तिल का दान करें, खिचड़ी का दान, गायों को हरा चारा, गुड़ या लड्डू, विशेष प्रकार के लड्डू बनाकर आप गायों को दे सकते हो। हरी सब्जियों का दान है, ऊनी वस्त्रों का दान है, अनाज का दान है, इनका अति विशेष महत्व है।
इस दिन गुड़ और तिल से बने हुए व्यंजन खाने से आरोग्यता मिलती है। अब बात करते हैं कि मकर संक्रांति कैसी रहेगी, अब की बार कैसी है। इस बार 2024 की मकर संक्रांति दक्षिण गमन यानी कि दक्षिण की ओर जा रही है। इसकी दृष्टि है वो नैऋत्य दिशा में है, विष्टि करने है। इसका वाहन अश्व यानी कि घोड़ा है, उपवाहन सिंह है, काले वस्त्र पहने हुए हैं, पात्र पत्तों का है, मार्जा मद लेपन है, विप्र जाति की है यानी ब्राह्मण जाति की है, गुंजा भूषण है, नीलकंचू की है और इसकी वृद्ध अवस्था है। इस प्रकार से अब की बार मकर संक्रांति है। अब बात करते हैं कि इस मकर संक्रांति में क्या करना चाहिए। मकर संक्रांति के दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में स्नान कर प्रातःकाल और सूर्य देव को तांबे के लोटे में जल भर करके उसमें थोड़ा सा गंगा जल, कुमकुम, चावल, पुष्प डालकर और सूर्य भगवान को पूर्व की ओर खड़े रहकर और जल का अर्घ्य देना चाहिए। अर्घ्य देते समय ओम सूर्याय नमः या ओम घृणी सूर्याय नमः या गायत्री मंत्र बोलते हुए भगवान सूर्यदेव को जल अर्घ्य देना चाहिए। इस दिन आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ विशेष तौर से करना चाहिए, जिससे सूर्य भगवान को जल देने से, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करने से आत्मबल बढ़ता है, निर्णय करने की शक्ति बढ़ती है। विद्यार्थियों के लिए यानी कि विद्याध्ययन जो करते हैं विद्यार्थी है, उनको विशेष तौर से सूर्य भगवान को नित्य प्रति जल और आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करने से उनमें तीव्र बुद्धि होती है, यानी कि उनकी बुद्धि है वो तेज होती है। विद्याध्ययन करने की उनकी शक्ति है वो अच्छी हो जाती है। इस दिन सुबह सूर्य नमस्कार का योग भी करना चाहिए। अब बात करते हैं कि मकर संक्रांति का राशियों पर क्या प्रभाव रहेगा। मकर संक्रांति के दिन बनने वाले ग्रह गोचर के आधार पर अब की बार मकर संक्रांति वृश्चिक, कन्या, वृषभ और मीन, इनके लिए ये मकर संक्रांति शुभदायी है, यानी कि अच्छी फलदायी है, यानी कि अच्छी है, श्रेष्ठ रहेगी। अब बात करते हैं कि मकर, मिथुन, सिंह और कुंभ इनके लिए प्रतिकूल रहेगी, यानी अच्छा नहीं माना गया है। फिर मेष, कर्क, तुला और धनु इनके लिए मध्यम रहेगी, यानी कि सामान्य रहेगी। इस मकर संक्रांति के बाद से यानी कि 15 जनवरी 2024 के बाद में सभी शुभ मांगलिक कार्य शुरू हो जाएंगे। वह इस दिन पतंग उड़ाने का विशेष त्योहार है। हालांकि पूरे भारत में पतंग उड़े जाए जाते हैं, मगर विशेष करके गुजरात और राजस्थान में इसका बहुत ही अच्छा महत्व है। जय श्री कृष्ण।